अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English Literature पे वेलकम कहती हूँ। हम लोग जो पोएम डिस्कस कर रहे हैं that is a Prologue to the Canterbury Tales, जिसको लिखने वाले सर Geoffrey Chaucer। अब तक हम लोगों ने इस पोएम की लाइन नंबर 360 तक लाइंस को डिस्कस कर लिया हुआ है। लास्ट लेक्चर जो था हमारा वो था फ्रैंकलिन के ऊपर, और आज का लेक्चर हमारा फाइव गिल्समैन पे होगा, जिसमें हमारे पास हार्बरडैशर, कारपेंटर, एक वीवर होगा, एक डायर होगा और एक टेपिस्ट्री मेकर होगा। ठीक है, ये पांच गिल्समैन का कैरेक्टर आएगा हमारे पास इस लेक्चर के अंदर। अगर आपने प्रीवियस लेक्चर्स नहीं सुने तो मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप पहले वो प्रीवियस लेक्चर्स सुन लें, ताकि आप पोएम को सीक्वेंस से वन बाय वन करेक्टर के थ्रू अंडरस्टैंड कर सकें। मैंने हर करेक्टर के ऊपर सेपरेट वीडियो बनाई हुई है, और इसके अलावा मैंने the Prologue to the Canterbury Tales इसकी समरी को भी कवर किया हुआ है, इंट्रोडक्शन को कवर किया हुआ है। देन जो Geoffrey Chaucer इसके पोएट हैं उनके ऊपर मैंने एक डिटेल लेक्चर ऑलरेडी बनाया हुआ है। तो आपको प्लेलिस्ट है the Prologue to the Canterbury Tales by Geoffrey Chaucer, उस प्लेलिस्ट के अंदर सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे। मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगी। Anyhow, without wasting any single minute, let's begin our lecture. अच्छा, द गिल्समैन, अभी इनको डिस्कस करने से पहले, मतलब लाइंस को डिस्कस करने से पहले मैं थोड़ा सा ओवरव्यू दे दूं कि इनमें हमने पढ़ना क्या है, ताकि पोएम्स की जो पोएम की जो लाइंस हैं उनको हम ईजीली अंडरस्टैंड कर सकें, जैसा कि मैं ऑलरेडी हर लेक्चर्स में करती हूँ। तो अब आपने मेरी बात गौर से सुननी है कि चौसर क्या कहता है गिल्डमैन्स के बारे में। बेसिकली चौसर कहता है कि जब हम सफ़र कर रहे थे, कहाँ की तरफ? होली होली श्राइन की तरफ। किसका था? थॉमस ए बेकेट का। कहाँ जा रहे हैं? कैंटरबरी जा रहे हैं। तो जब हम कैंटरबरी जा रहे थे तो इस सफ़र के दौरान हमारे साथ पांच लोग और थे, जिसमें एक हार्बरडैशर था, एक कारपेंटर था, एक वीवर था, एक डायर था, एक टेपिस्ट्री मेकर था। ये पांच भी हमारे साथ थे। इनमें से हार्बरडैशर कौन होता है? वो पर्सन जो कि शॉप में मैन के क्लोथ्स सेल सेल करता है, ठीक है, आदमियों के कपड़े सेल करने वाला जो पर्सन है उसको कहते हैं हार्बरडैशर। कारपेंटर कौन है? लकड़ी का काम करने वाला। वीवर कौन है? कपड़े बनाने वाला, ठीक है, जो कपड़े को वीव करता है। देन हमारे पास डायर, जो कपड़ा रंगने वाला है। देन है टेपेस्ट्री मेकर, जो कि थिक टेक्सटाइल फैब्रिक बनाता है, उसके पिक्चर उसके ऊपर डिज़ाइन के साथ। मतलब मोस्टली जो है वो सेम कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं, कपड़े की कैटेगरी से। कारपेंटर का रोल क्या है? बस कि कारपेंटिंग करना, लकड़ी का काम करना। तो ये पांच लोग कौन थे? ये बेसिकली गिल्ड्समैन थे, अब जो कि एक गिल्ड के लिए काम करते थे। गिल्ड मीन्स कि मेडिवियल टाइम पीरियड के अंदर क्राफ्टमैन जो थे और मर्चेंट जो थे वो इकट्ठे होकर एक पावर के लिए काम करें, ठीक है, उसको कहते थे गिल्ड।
अब चौसर कहते हैं ये जो गिल्ड्समैन थे ना, इन सबने ना एक ही किस्म का यूनिफॉर्म पहना हुआ था, जो कि ग्रेट और इम्पोर्टेंट ब्रदरहुड को सिंबलाइज कर रहा था या फिर इम्पोर्टेंट गिल्ड को सिंबलाइज कर रहा था। इन्होंने जो एप्रल पहना हुआ था वो फ्रेश था और न्यूली ट्रिम्ड था। इनके पास जो नाइफ्स थी, जो इनकी छुरियाँ थी, उनकी जो टिप थी वो ब्रास की नहीं बनी हुई थी, बल्कि सिल्वर की बनी हुई थी। और वो नाइफ्स बिल्कुल फिट थी इनकी बेल्ट के अंदर और इनके पाउचेस के साथ। और चौसर कहता है जितने भी ये लोग थे, मतलब ये पांच के पांच, ये फेयर बर्जेस दिखते थे, मतलब ऐसे इनहेबिटेंट जो कि राइट रखते हों सिटीजनशिप का। और ये इतने समझदार थे कि लगता था कि सिटी के काउंसिल मुकर्रर हो सकते हैं। गिल्ड हॉल के अंदर एक हाई टेबल इनको मिल सकता है। कहते हैं इतनी अच्छी पोजीशन पे ही होंगे तो इनकी वाइफ्स जो हैं वो कोई भी इनके ऊपर ऑब्जेक्शन नहीं कर पाएंगी। अगर वो ऑब्जेक्शन करती भी हैं तो इनके वाइफ्स को इस चीज़ का ब्लेम किया जाना चाहिए, क्योंकि ये जो गिल्ड्समैन है इनके पास तो सफिशिएंट गुड्स और सफिशिएंट इनकम भी है, मतलब अच्छा पैसा कमा लेते हैं ये लोग। लेकिन इनकी बीवियों को तो खुश होना चाहिए, क्योंकि ये एक चीज़, एक वर्ड है मैडम, अगर किसी को कहा जाए तो बड़ी खुशी होती है। और इवनिंग सर्विसेज के लिए एक क्लॉक पहनना जो कि रॉयल स्टाइल में हो और वो क्लॉक किसी सर्वेंट ने पकड़ा हो तो कितना अच्छा दिखता है ना एक औरत को। तो ये चौसर ने यहाँ पे इन लाइंस के अंदर ये ये कहा है। अब हम लाइंस को वन बाय वन डिस्कस करते हैं, साथ साथ मैं क्रिटिकली एक्सप्लेन करती जाऊँगी ताकि आप लोगों को ये करैक्टर्स अच्छे से क्लियर हो जाए। An haberdasher and a carpenter, a weaver, a dyer and a tapestry. कहते हैं एक हार्बरडैशर था, एक कारपेंटर था, एक वीवर था, एक डायर था और एक टेपेस्ट्री मेकर था। ये कौन है? जर्नीमैन के साथ। And they were clothed all in a livery. Livery means in the same livery means uniform, ठीक है। तो कहता है उन सब ने ऐसे कपड़े पहने थे जैसा कि यूनिफॉर्म हो, मतलब सबके सब कपड़े सेम थे। Of a solemn and a great fraternity. अब ये क्या होता है वर्ड? इसका मतलब होता है ब्रदरहुड, ठीक है, भाईचारा। और हम कह सकते हैं कि the one who works under the same guild, ठीक है, जो सेम गिल्ड के अंदर काम करता है वो भी। कहता है वो जो कपड़े थे वो कैसे दिख रहे थे? वो बहुत सोलम किस्म के दिख रहे थे। उसके अलावा उनके जो कपड़े थे वो रिप्रेजेंट कर रहे थे कि ये ग्रेट पैरिश गिल्ड से बिलोंग करते हैं and they are the great supremacy under the category of brotherhood.
Full fresh and new her gear apiked gear means dress या एपरल जो उन्होंने पहना हुआ है अपाइक्ड फ़ैशन तो कहता है जो उन्होंने अपना एपरल पहना था वो फुली न्यू था फुली फैशनेबल था। Her knives were chapped not with brass कहते हैं इनकी जो नाइव्स थी, जो छुरियाँ थी, उनकी जो टॉप थी, ठीक है, जो उनकी टिप थी, जो टॉप थी, वो चॉप थी लेकिन ब्रास के साथ नहीं, ठीक है, उसको कटा किया था, उसको शार्प किया था, लेकिन वो ब्रास के साथ नहीं था but all with silver silver के साथ थी। Rod full clean and well वो और वो बहुत ज़्यादा क्लीन थी और नीट थी, साफ़ सुथरी थी, बिल्कुल न्यू उनकी नाइफ्स दिखती थी। Her girdles and her pouches every deal और कहते हैं जो इनके गिर्डल्स थे मतलब जो इनकी बेल्ट थी, उनके अंदर वो नाइफ्स बहुत अच्छे से एडजस्ट हुई हुई थी और वो नाइफ्स पाउचेस के साथ भी मैच कर रही थी। जो पाउच उन्होंने अपनी, यानी कि बेल्ट जो लगाई होती है उसके साथ बांधे हुए थे उसके ऊपर। Well seemed each of them a fair burgess कहता जितने भी ये लोग थे, ये एक फेयर बर्जीज दिखते थे मतलब सोसाइटी के रहने वाले ऐसे लोग जिनके पास सिटीजनशिप हो। To sit in a guilden hall कहते बड़े बड़े जो हॉल हैं गिल्ड हॉल उनके जो टेबल है, उनके ऊपर बैठ के on a dais ever rich for the wisdom that he can अब यहाँ पे डाइस जो है, ये बेसिकली डाइस के लिए यूज़ किया गया मतलब हाई टेबल यिल्ड हॉल मतलब कि ग्रेट हॉल या गिल्ड हॉल सिटन मतलब बैठना एवरेज एवरी वन और कैन मतलब न्यू कहता है कि सिटी के अंदर जो सिटी में हॉल है, उसके डाइस के ऊपर बैठ के हर कोई इनमें से दिखता था कि इनके पास ग्रेट नॉलेज है और इनकी नॉलेज की बेस पे, इनके विजडम की बेस पे they all were very famous was sharply for to be an alderman और क्या हर कोई राइट लगता, रखता था इस चीज़ का कि वो उनको एल्डरमैन कहा जाए मतलब they all suited for the position of alderman alderman refers to एक इलेक्टेड मेंबर होता है सोसाइटी का या सिटी काउंसिल का, ठीक है, यानी कि अपर रैंक से बिलोंग करने वाला। For cattle had they yon and rent yon मतलब गुड्स या फिर पोजेशंस और रेंट मतलब इनकम अब कहा गया है इनके पास अच्छी इनकम थी। They had enough possessions they had enough income and eke her wives would it well assent कहते असेंट मतलब असेंट होना। कहता है and also their wives would well assent to it और इनकी जो वाइफ थी दे ऑल वर सेटिस्फाइड वो खुश थी। And else else means otherwise certain were they to blame वरना फिर उनको ब्लेम किया जाता। मीन्स अगर इनकी वाइफ खुश ना होती और क्या होता है इसका मतलब कि वो ब्लेम कर रही होती तो it means blame कर रही होती अपने हस्बैंड्स को, इन गिल्ड्समैन को तो it means वो वाइफ थी, वो खुद ही इस काबिल थी कि उनको ब्लेम किया जाए। It is full fair to be yen clapped madam कहता है ये बहुत अच्छा लगता है कि अगर किसी को माई लेडी कहा जाए या मैडम कहा जाए। It is very fine to be called my lady and gone to vigilies all before Gone to means go to, जाना कहाँ पे? फीस्ट पे। और फीस्ट के कब जाना? हॉलीडेज़ के ऊपर, यानी कि हॉलीडेज़ की जो इवनिंग होती तब। और रॉयल्टी के ऊपर, प्रोसेशन के ऊपर क्या हुआ कि हॉलीडेज़ की इवनिंग के ऊपर जाना फीस्ट के लिए, तो ये चीज़ क्या है, बड़ी अच्छी लगती है इन लेडीज़ को। And have a mantle royally abhor, यहाँ पे रॉयलिनिश रेफर कर रहा है रॉयल्टी को, एबोर मीन्स कैरिड। अब इन्होंने क्या किया, मेंटल मतलब cloak gown, and have a gown with the train royalty carried. Refers कर रहा है, ये वाली लाइन रेफर करी इस चीज़ को कि वो जो लेडीज़ थी उनके पास एक क्लॉक था और क्लॉक जो है वो रॉयल क्लास का था, अपर रैंक को प्रेजेंट रेफर कर रहा था, और वो लेडीज़ वो क्लॉक पहन के इवनिंग की पार्टीज़ को अटेंड कर रही हैं। तो यहाँ पे चौसर ने लेडीज़ के ऊपर यानी कि गर्ल्स के ऊपर, औरतों के ऊपर सटायर भी किया है कि यहाँ पे जो गिल्ड्समैन है they are rich, that is why ये जो लेडीज़ हैं they are are satisfied. ठीक है, इसमें जो लाइन है it is full of full fair to be called in clap madam, ये आयरनी है और इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको आप अंडरलाइन कर लीजिएगा। और यहाँ पे हमारे जो करेक्टर है the गिल्ड्समैन, उसकी लाइन्स हुई कंप्लीट। आज हम लोगों ने लोगों ने लाइन नंबर 363 से लाइन नंबर 380 तक अपनी पोएम कंप्लीट किया है। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग हमारी जो लाइन नंबर 381 है वहाँ से पोएम को स्टार्ट करेंगे। Thank you so much, thank you so much for watching this video. फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले लेक्चर साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।